भागम भाग भरी इस जिंदगी में परिवार के अंदर आपसी तालमेल बिठा पाना बहुत बड़ी चुनौती बन गई है। आपाधापी भरी इस जिंदगी में पति पत्नी एक दूसरे को समय नहीं दे पा रहे हैं या एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं। पत्नी भी नौकरी करती है, पति भी नौकरी करता है, या पत्नी अगर घर में रहती है, पति नौकरी करता है, वो देर से आता है या असमय आता है या समय पर आता है, तो पत्नी बच्चों को लेकर के परेशान रहती है, पति उसमें दिन भर थका मादा आता है तो हाथ नहीं बटा पाता, या औरत अगर काम पर से आ रही तो दोनों ही चाहते हैं कि एक दूसरा समय दे, लेकिन समय न मिलने के कारण आपसी रिश्तों में दरार आती जाती है और यही दरार धीरे धीरे रिश्तों में कड़वाहट पैदा करता है, जिसके कारण पत्नी पति पर दबाव बनाने लगती है, पति पत्नी पर दबाव बनाने लगता है और समस्या तब खड़ी होती है जब यही दबाव धीरे धीरे एक मानसिक तनाव का रूप ले लेता है और यह तनाव आर्थिक, पारिवारिक, मानसिक, शारीरिक और सामाजिक तरीके से तकलीफ देह होने लगता है। आज इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि ये जो मानसिक दबाव आपके ऊपर चल रहा है, परिवार का एक प्रकार का प्रेशर जो लिए हुए आप जी रहे हैं, उसे आपकी जन्म कुंडली में उसका क्या योग है, जो मानसिक दबाव आप झेल रहे हैं उस दबाव से कैसे निजात पाया जाए, कैसे छुटकारा पाया जाए, आपकी पत्रिका में है या पत्नी की पत्रिका में है, पति की पत्रिका में है, किसकी पत्रिका में है, या समय किसका खराब चल रहा है, ये सब कुछ आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा। किस कारण ये होता है और उसका क्या उपाय है वह भी मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। नमस्कार, मैं ज्योतिषी आर एच Soni पिछले चालीस वर्षों से यंत्र मंत्र तंत्र रत्न दान दक्षिणा पूजा पाठ होम हवन जप तप एवं रुद्राक्ष के द्वारा मैं लोगों की समस्याओं का समाधान करता आ रहा हूं। परिवार में आजकल पति या पत्नी दोनों ही एक दूसरे के मानसिक तनाव के कारण बन रहे हैं। अक्सर दोनों पार्टनर में से कोई एक शिकायत करता है कि हमारा लाइफ पार्टनर हमारी मानसिक तनाव का कारण बनता जा रहा है। पति या पत्नी का मानसिक संतुलन उनकी पार्टनर की वजह से खराब हो रहा है, इस तरह का दोषारोपण दोनों एक दूसरे पर करते रहते हैं। अब ऐसे में बात ऐसी है कि जैसे अगर पति की कुंडली खराब है तो उसकी वजह से जो पुरुष है उसका मानसिक संतुलन खराब रहेगा। कुंडली में समय खराब है, ग्रह खराब है तो मानसिक संतुलन खराब होगा और उस मानसिक संतुलन खराब होने के कारण अपनी पत्नी पर वह गुस्सा करेगा, चिड़चिड़ापन निकालेगा, जो पत्नी की समझ में नहीं आएगा कि मेरी गलती नहीं होने की वजह से भी मुझे क्यों कहा जा रहा है, तो वह भी क्रोधित होगी और उस क्रोध का सामना पति को करना पड़ेगा, जबकि इसकी शुरुआत पति की वजह से हुई है, लेकिन पति को यह एहसास नहीं होगा कि शुरुआत मैंने की है। इसी तरह से अगर स्त्री की कुंडली खराब है और वह उसकी प्रताड़ना झेल रही है, अपनी कुंडली खराब होने के कारण उसका मानसिक संतुलन बिगड़ा हुआ है और उस मानसिक संतुलन का दुष्प्रभाव उसके बच्चों पर पड़ रहा है, उसके पति पर पड़ रहा है, लेकिन स्त्री मानने को तैयार नहीं कि हमारा मानसिक संतुलन हमारे ग्रह की वजह से खराब हो रहा है। उसका दोषारोपण वह अपने पति पर देती है। इस तरह से दोनों ही एक दूसरे को दोषारोपण करते रहते हैं, जिसके कारण जिंदगी टूटने के कगार पर आ जाती है। जैसे व्यवसाय खराब चल रहा है, पति का समय खराब है, तो समय खराब पति का है, व्यवसाय अपने नाम से कर रहा है तो व्यवसाय खराब चल रहा है। नौकरी में स्थिति ठीक नहीं है क्योंकि हमारी जन्म कुंडली ठीक नहीं है, समय खराब है। अब इसका कोई कारक उसकी स्त्री नहीं है, लेकिन उसकी स्त्री को भुगतना पड़ता है। अब वही स्त्री स्त्री का समय खराब, जैसे मैंने बताया, अगर स्त्री कोई काम कर रही है, बिजनेस कर रही है, नौकरी कर रही है या कुछ भी काम कर रही है, उसमें स्त्री का समय खराब है और वह स्त्री अपने जन्म कुंडली के समय के खराब होने के कारण अगर वह दुर्दशा को भुगत रही है, लोगों का दुर्व्यवहार झेल रही है, तो उसे ये लगता है कि मेरा पति ही इसका कारक है, उसकी वजह से शायद मेरी जिंदगी खराब हो रही, इसलिए वो उस पर दोषारोपण करती है। इसलिए मेरा ये कहना है कि दोनों ही इन परिस्थितियों में दोनों को बहुत संयम से काम लेना चाहिए। और ज्योतिष में इस तरह के दुर्योग को, इसको दुर्योग ही कहते हैं। जन्म कुंडली में एक होता है सुयोग, जो अच्छे योग होते हैं, एक होता है दुर्योग। इस तरह के दुर्योग को टालने का ज्योतिष में अच्छा से अच्छा उपाय दिया गया है। उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि ग्रह के कारण कैसे जिंदगी खराब होती है और ग्रहों का उपाय करके कैसे जिंदगी बनती है। आइए हम आगे देखते हैं इस वीडियो को। अब जब जन्म कुंडली के कारण या ग्रहों की स्थिति के कारण आपका वक्त खराब है, ग्रह इस बात की सूचना दे रहे हैं कि आपका समय खराब है या खराब आने वाला है या खराब था, उसका दोषारोपण दूसरे पर करने के बजाय उसका उपाय करें। उसका उपाय जब आप करेंगे, उस उपाय का फायदा पूरे परिवार को मिलेगा। पूरे परिवार को मिलेगा तो पूरे परिवार की मन स्थिति अच्छी होगी, तो आपकी भी मन स्थिति अच्छी होगी। लोग एक दूसरे को परस्पर सहयोग करेंगे, प्रेम से बात करेंगे, तो आपके अंदर का भाव बदलेगा और यह उपाय यही भाव बदलता है और आपकी जिंदगी बदलता है। अब मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहा हूं जिसे करके आप अपनी जिंदगी में जो एक दूसरे के ऊपर मानसिक दबाव बन रहा है, मेंटल प्रेशर आ रहा है, उस मेंटल प्रेशर को आप कम कर सकते हैं या खत्म कर सकते हैं। अब मैं उपाय की बात करता हूं। जो भी व्यक्ति ऐसी स्थिति से गुजर रहा है उसे चाहिए कि अपने घर में पति पत्नी दोनों को भगवान शिव और माता पार्वती की एक साथ तस्वीर लेकर के अपने घर में लगाए और खाना खाने से पहले दोनों पति पत्नी मिलकर के उनके सामने घी का दीपक जलाएं। सूरज डूबने के बाद रात को जब भी आप घर आते हो काम पर से, दीपक जला करके शिव चालीसा का पाठ करें। दोनों ही पति पत्नी को शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए। उसके बाद बैठ करके शांति से भोजन करना चाहिए।
इस प्रकार के किए गए उपाय से परिवार के कलह बिल्कुल पूरी तरह खत्म हो जाते हैं और पति पत्नी के बीच में आपस में प्रेम बढ़ता है और मानसिक दबाव खत्म हो जाता है। दूसरा उपाय यह है कि पति या पत्नी दोनों ही उपाय कर सकते हैं या सिर्फ स्त्री करे। हल्दी की एक गांठ लेना है, उसमें पीला धागा बांधना है। पीला धागा बांध करके गुरुवार के दिन उस हल्दी की गांठ को पंचोपचार पूजन करें। पंचोपचार पूजन का मतलब पहले जल से स्नान कराए, फिर उसके ऊपर वस्त्र रखें, नैवेद्य रखें, हल्दी कुमकुम लगाए, फिर धूप दीप से पूजा करके ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः के मंत्र का एक माला जप करें। जप करने के बाद भगवान विष्णु के मंदिर में यह हल्दी की गांठ पीले धागे सहित पति पत्नी ले जाकर के रख करके आए। यह क्रिया सात गुरुवार करें, क्योंकि गुरु ग्रह जो होता है, बृहस्पति ग्रह, परिवार में सामंजस्य का कारक होता है। एक दूसरे को सद्बुद्धि देने का काम गुरु ग्रह करता है। गुरु ग्रह अगर जन्म कुंडली में खराब हो तो भी, और जिसकी जन्म कुंडली नहीं हो उसके जीवन में इस तरह की बात चल रही हो तो भी ये समझ ले कि गुरु ग्रह के खराब होने के कारण इस तरह की बातें होती हैं। इस उपाय से उनके परिवार में सामंजस्य बनेगा, एक प्रेम का माहौल बनेगा और पारिवारिक कलह दूर होगा। तीसरा और महत्वपूर्ण उपाय है कि जिस भी परिवार में इस तरह के पति पत्नी में आपसी कलह हो रहे हों, उस पति पत्नी को चाहिए कि सात शुक्रवार लाल गुलाब के दो फूल लेकर के, एक फूल पति के हाथ में हो, एक पत्नी के हाथ में हो, लक्ष्मी नारायण के मंदिर में जाकर के वो फूल अर्पण करें। इस तरह से सात शुक्रवार फूल अर्पण करें और प्रत्येक शुक्रवार फूल अर्पण करने के बाद वहां पाँच दस मिनट बैठें, दो अगरबत्ती जलाएं, भगवान से प्रार्थना करें, अपने पारिवारिक जीवन के बारे में जो कलह चल रही है वो दूर करें। इस तरह से प्रार्थना करने के बाद वहां से आएं और सात शुक्रवार मैंने कहा अगर यह नियम आगे भी चलता रहे तो बहुत ही अच्छा है और इसका बहुत ही ज़्यादा असर देखा गया है। इसे अगर किसी की ज़िंदगी में इस तरह की बात है तो उसे अपनाना चाहिए ताकि उसकी ज़िंदगी में कड़वाहट दूर हो। किसी भी प्रकार का उपाय करने से पहले जन्म कुंडली का विश्लेषण करवा लिया जाए तो बहुत ही अच्छा होगा। जन्म कुंडली का विश्लेषण करवाने के लिए या मुझसे व्यक्तिगत रूप से संपर्क करने के लिए इस वीडियो के नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें। इस वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें तथा कमेंट बॉक्स में अपनी समस्या लिख करके भेजें, जिससे मैं आपको उसका समाधान बता सकूं। धन्यवाद, नमस्कार।